नमस्कार, मैं प्रिया, Bihari news में आपका स्वागत है। Bihar में panchayat chunav का बिगुल फूक चुका है, अब बस मतदान की बारी है। राज्य निर्वाचन आयोग की तरफ से जारी की गई अधिसूचना के साथ ही panchayat chunav के आयोजन को लेकर तैयारियां तेज हो गई है। आज के वीडियो में हम आपको दूसरे चरण के मतदान, नामांकन, मतगणना से लेकर प्रखंडवार panchayat chunav की सारी जानकारी साझा करेंगे। इसके तहत दूसरे चरण में प्रखंडों की संख्या 48 तय की गई है। वहीं कुल मिलाकर 34 जिले में चुनाव का आयोजन करवाया जाएगा, जिसके लिए 9,686 मतदान केंद्रों की संख्या तय की गई है। तो वहीं 6,543 मतदान भवनों की संख्या को तय किया गया है, जिसके तहत बक्सर के राजपुर, भोजपुर के पीरो, कैमूर के दुर्गावती, रोहतास के रोहतास, नौहट्टा, पटना के पालीगंज, नालंदा के थरथरी, गिरियक, गया के टिकारी, गुरारू, नवादा के कौआकोल, औरंगाबाद के नवीनगर, जहानाबाद के घोसी, अरवल के अरवल, सारण के मांझी, सिवान के सिवान सदर, गोपालगंज के विजयपुर, वैशाली के हाजीपुर, मुजफ्फरपुर के मड़वन, सरैया, पूर्वी चंपारण के मधुबन, फेनहारा, तेतरिया, पश्चिमी चंपारण के चनपटिया, सीतामढ़ी के चुरौत, नानपुर, दरभंगा के बेनीपुर, अलीनगर, मधुबनी के पंडौल, रहिका, समस्तीपुर के ताजपुर, पूसा, समस्तीपुर, सुपौल के प्रतापगंज, सहरसा के कहरा, मधेपुरा के मधेपुरा, पूर्णिया के बनमनखी, कटिहार के कुर्सेला, कटिहार, हसनगंज, डंडखोरा, अररिया के भरगामा, बेगूसराय के भगवानपुर, खगड़िया के परबत्ता, मुंगेर के टेटियाम्बर, जमुई के ई अलीगंज, भागलपुर के जगदीशपुर, बांका के बांका में चुनाव का आयोजन होगा। दूसरे चरण को लेकर प्रपत्र 5 में सूचना का प्रकाशन 6 सितंबर 2021 को किया जाएगा। वहीं नामांकन की तारीख 7 सितंबर तय की गई है, जो कि 13 सितंबर तक जारी रहेगी, जिसके बाद बारी आएगी स्क्रूटनी की। राज्य निर्वाचन आयोग की तरफ से मिली जानकारी के अनुसार स्क्रूटनी की प्रक्रिया 16 सितंबर को की जाएगी। स्क्रूटनी के बाद ये तय हो सकेगा कि panchayat chunav में हिस्सा बनने के लिए कौन-कौन से उम्मीदवार योग्य हैं और कौन-कौन से उम्मीदवार अयोग्य हैं, जिसके बाद योग्य उम्मीदवारों के पास नाम वापस लेने की अंतिम तारीख 18 सितंबर तय की गई है, जिसके बाद सिंबल का आवंटन योग्य और पात्र उम्मीदवार को कर दिया जाएगा। इन सभी प्रक्रियाओं के बाद आखिरकार 29 सितंबर 2021 को दूसरे चरण के चुनाव का आयोजन करवाया जाएगा और मतगणना 1 अक्टूबर से 2 अक्टूबर तक करवाई जाएगी, जिसके बाद गांव की सरकार बनाने में लोगों ने किस प्रतिनिधि को चुना है इसका खुलासा हो सकेगा। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि Bihar में panchayat chunav को लेकर लंबे समय से तैयारियां चल रही हैं। पहले कोरोना की दूसरी लहर और EVM के कारण फंसे मामले की वजह से चुनाव का आयोजन समय पर नहीं हो सका था, लेकिन अब राज्य निर्वाचन आयोग पहले वाली भूल को सुधार कर चुकी है। यही कारण है कि panchayat chunav के आयोजन को लेकर कोरोना के मामलों में कमी आते ही राज्य निर्वाचन आयोग ने तुरंत ही panchayat chunav के आयोजन को लेकर तैयारियां तेज कर दी है।
अब तो तारीखों की घोषणा भी हो गई है। हालांकि दूसरे चरण में जिन जिन उम्मीदवारों ने मैदान में उतरने की ठानी है, उन उन उम्मीदवारों को आचार संहिता और नामांकन संबंधी जारी किए गए सभी दिशा निर्देशों का पालन करना होगा। इसके साथ ही आज के इस वीडियो में बस इतना ही। तब तक के लिए धन्यवाद।